बैक टू school में आपका स्वागत करता हूं। छठा चैप्टर होगा Pedagogy का, जो कि सुपर टेट के लिए, DSSSB के लिए और KVS के लिए बहुत जरूरी होगा। और आज के इस छठे चैप्टर में हम क्या करेंगे, अच्छे शिक्षण की विशेषताएं। ये सारी विशेषताएं आपने जान ली, आपने सुपर टेट के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को निपटा लिया। तो इस पूरी वीडियो को देखना है। इस पूरी वीडियो के अंदर जादुई तरीके से आसान भाषा में जिसको कुछ भी नहीं आता है Pedagogy का, वो भी अगर देख गया तो भर भर के नंबर स्कोर करेगा, चाहे कोई भी टीचिंग का एग्जाम हो। तो ये जो हमारा छठा चैप्टर है, इसको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। इससे पहले पांच चैप्टर ले चुका हूं, अब ये हमारा छठा चैप्टर है और ये आप अभी देख रहे हैं लाइव। तो जैसे ही आप आते जाएं, लाइक का बटन दबाते जाएं और ये नया तरीका आपको कैसा लग रहा है ये भी मुझे बताते जाएं। आज की इस वीडियो को पूरा देखना है। कैरेक्टरिस्टिक ऑफ गुड टीचिंग, एक अच्छा teacher किस तरीके से पढ़ाए, क्या-क्या एक अच्छे teacher की नहीं, एक अच्छे शिक्षण की, ना कि शिक्षक की, शिक्षण की क्या विशेषता होगा, यानी कि पढ़ाया कैसे जाता है, पढ़ाया कैसे जाता है, how a teacher should teach, characteristic of good teaching. चलिए देखते हैं। सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक आप यहां पर देखिए कि एक अच्छा शिक्षण सुनियोजित होना चाहिए। सुनियोजित का मतलब होता है वेल प्लान्ड, और वेल प्लान्ड का मतलब होता है जिसकी तैयारी पहले से की गई हो। तो क्लासरूम में जब भी आप पढ़ाने जो चीज जाएंगे वो प्री प्लान्ड होना चाहिए, और उसके लिए आप बनाते हैं लेसन प्लान, और लेसन प्लान को आप बोलते हैं पाठ योजना। बिना पाठ योजना के पढ़ाई गई चीज उतनी इफेक्टिव हो नहीं सकती, क्योंकि एक क्लास में दस तरीके से सीखने वाले बच्चे मिलेंगे। तो प्रभावी शिक्षण होने के लिए, प्रभावी शिक्षण करने के लिए आपका शिक्षण सुनियोजित होना चाहिए, प्री प्लान्ड होना चाहिए कि मैं कैसे जाकर क्लासरूम के अंदर पढ़ाने वाला हूं। यह पहला पॉइंट था। चलिए दूसरा पॉइंट देखते हैं, शिक्षण सुझावात्मक होना चाहिए। अब देखिए सुझाव, सुझाव का मतलब होता है कि आप बच्चों को सजेशन दें, बच्चों को ऑर्डर ना दें, क्योंकि आपको पता है कि बच्चों को ऑर्डर मानने की ना तो आदत होती है और ना बच्चे ऑर्डर मानना पसंद करते हैं। तो बच्चों को जब आप शिक्षा दें तो आपका तरीका सुझावात्मक होना चाहिए, यानी कि बच्चों को सजेशन देने वाला होना चाहिए, बच्चों को ऑर्डर देने वाला नहीं होना चाहिए। यह दूसरा पॉइंट था। तीसरा पॉइंट अच्छे शिक्षण का है कि शिक्षण दया और सहानुभूतिपूर्ण होना चाहिए, यानी कि शिक्षण के अंदर क्या होनी चाहिए, दया, सिंपथी एंड कोऑपरेशन।
एक दूसरे बच्चे जब साथ में बैठकर पढ़ते हैं एक क्लासरूम के अंदर तो एक दूसरे की सहायता करें बच्चे, इस तरीके की टीचिंग आप करें। एक दूसरे बच्चे से एक बच्चा कनेक्शन महसूस करे, एक बच्चे से दूसरा बच्चा कुछ चीज सीखे, इस तरीके का शिक्षण होना चाहिए। जो अगला पॉइंट है वो है अच्छा शिक्षण प्रेरणादायक होता है। प्रेरणा, प्रेरणा क्या होती है? मोटिवेशन। देखिए, अगर कोई teacher अच्छे तरीके से पढ़ाएगा तो वो बच्चों को मोटिवेट भी करेगा। आप शिक्षण कर रहे हैं, एकदम से आपकी क्लासरूम के अंदर कोई बड़ा उम्र का व्यक्ति आ गया तो आप क्या करें, उनको नमस्ते करें, उनसे प्यार से बात करें, तो उससे आपका पढ़ाया हुआ मोटिवेट करेगा बच्चे को, तो आपका शिक्षण प्रेरणादायक होता है। ठीक है, आप बच्चों को मोटिवेट भी करते हैं। When they feel they need external motivation then you will provide the external motivation to them. ठीक है, अब देखिए अगला, अच्छे शिक्षण में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को भी ध्यान में रखा जाता है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं को इंडिविजुअल डिफरेंसेस के नाम से जाना जाता है। एक बच्चा दूसरे बच्चे से अलग है, किस किस चीज में? एक दूसरे से रुचि में अलग है, एक दूसरे से पसंद में अलग है, एक दूसरे से सेक्स में, एक दूसरे से सोसाइटी में, एक दूसरे से कल्चर में, तो बहुत तरीके से एक बच्चा दूसरे बच्चे से अलग होता है। तो एक अच्छा शिक्षण वही होगा जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस को ध्यान में रखे। दस तरीके से बच्चे सीखते हो, दसों तरीकों से समझाए। उसके अलावा एक बच्चे जो अलग-अलग ढंग के हो, कोई बच्चा मैथ्स में अच्छा हो, कोई बच्चा साइंस में अच्छा हो, कोई बच्चा खेल कूद में अच्छा हो, कोई बच्चा बहुत अच्छा नैतिक हो, तो शिक्षण में इंडिविजुअल डिफरेंसेस का ध्यान रखेंगे। किसी बच्चे को अगर मान लो कि मैथ्स के अंदर वो कमजोर है तो उसको मैथ्स सिखाएंगे। कोई बच्चा जो है बदतमीज है लेकिन वो हर चीज में अच्छा है तो उसे नैतिक बनाएंगे। तो हर इंडिविजुअल डिफरेंसेस का आप यहां पर क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे। ठीक है दोस्त, अगला देखिए, शिक्षण प्रजातांत्रिक होना चाहिए। प्रजातांत्रिक का मतलब होता है आपका डेमोक्रेटिक। डेमोक्रेटिक का मतलब क्या हुआ, जितने भी बच्चे हैं सभी बच्चों को आप समान अवसर देंगे। डेमोक्रेटिक का मतलब हुआ कि बच्चों को आप क्या देंगे, समान अवसर। अवसर की जगह आप जो है समान मौके भी बोल सकते हैं। जो आपके फेवरेट हैं आप उन उन बच्चों को मौके देते जाएं, और जो बच्चे आपसे मतलब कि ज़्यादा कनेक्ट नहीं हो पाए हैं, उनको आप जो है मौका ना दें, ऐसा शिक्षण के अंदर नहीं होना चाहिए। तो अच्छे शिक्षण की जो विशेषता है वो डेमोक्रेटिक पना भी है। तो लाइक करो इस वीडियो को जल्दी से, और इस वीडियो के लाइक का माइलस्टोन मैं 2000 रखता हूं। एक साल हो गया इतने लाइक आए, तो इस वीडियो को 2000 लाइक पर पहुंचा दो। अगला पॉइंट है कि शिक्षण प्रजातांत्रिक होना चाहिए। ये बिल्कुल मैंने आपको बता दिया, डेमोक्रेटिक होना चाहिए। एक प्राइमरी क्लास में 30 बच्चे होते हैं, तो 30 के 30 बच्चों के ऊपर आप ध्यान देंगे। ऐसा नहीं है जो आपका फेवरेट है, जो आपको गुरुजी गुरुजी करता है, सुबह आते हैं आपके पैरों में डाइव मार देता है, सिर्फ आप उसी के ऊपर ध्यान रखेंगे। नहीं, शिक्षण प्रगतिशील होना चाहिए, यानी कि बच्चों के अंदर क्या होनी चाहिए, लगातार प्रगति। ऐसा नहीं है कि आप एक साल से बच्चों को पढ़ा रहे हो और बच्चे उसी एक जगह पर रुके हुए हैं। नहीं, आपका शिक्षण प्रगतिशील होना चाहिए, बच्चे के डेवलपमेंट के तीनों एरियाज में लगातार वृद्धि करने वाला होना चाहिए। ठीक है, अगला जो पॉइंट है वो देखते हैं। अगला पॉइंट है दोस्त कि शिक्षण निर्देशात्मक होना चाहिए। देखिए, निर्देश देने का मतलब क्या होता है? निर्देश देने का मतलब होता है इंस्ट्रक्ट। तो आप याद रखें कि यहां पर अगर मैं बात करूं role of a teacher, role of a teacher, तो वो होगा एक इंस्ट्रक्टर के रूप में, या फिर आप इसे फैसिलिटेटर के रूप में भी बोल सकते हैं, सुविधा प्रदानकर्ता के रूप में भी बोल सकते हैं। तो एक teacher को सजेशन देने हैं, निर्देश देने हैं। ऐसा नहीं है कि आप जो है सारी चीजें खुद कराने लग जाएं, क्योंकि आपको याद रखना है कि आपको टीचिंग के ऊपर इतना जोर नहीं देना, आपको किस चीज के ऊपर जोर देना है, लर्निंग के ऊपर जोर देना है। और जब आप टीचिंग को छोड़कर लर्निंग के ऊपर जोर देंगे तो आपका जो शिक्षण है वो अथॉरिटेटिव होने की बजाय निर्देशात्मक हो जाएगा। यानी कि आप जो है शिक्षण के अंदर क्या ले लेंगे, बैक सीट ले लेंगे, और फ्रंट सीट पर कौन रहेगा आपका, फ्रंट सीट पर आपका रहेगा बच्चा। तो याद रखना कि शिक्षण कैसा होना चाहिए, निर्देशात्मक होना चाहिए। उसके बाद लास्ट पॉइंट है कि शिक्षण निदानात्मक और उपचारात्मक होना चाहिए। निदानात्मक का मतलब होता है आपका डायग्नोस्टिक, और उपचारात्मक का मतलब होता है रेमेडियल। यानी कि आपकी जो टीचिंग होनी चाहिए वो डायग्नोस्टिक भी होनी चाहिए और रेमेडियल भी होनी चाहिए। डायग्नोस्टिक का मतलब क्या हुआ, देखिए डायग्नोस्टिक का अगर मैं बात करूं तो जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं सबसे पहले चेकअप किया जाता है। तो जब भी आप शिक्षण करें तो शिक्षण के बाद बच्चों को मापें या फिर कहें जांचें, और जांचने के बाद दूसरा स्टेप क्या होगा कि कमियां दूर करें। जब भी आप बच्चों का टेस्ट लेंगे उन्हें सारी चीज़ तो आती हुई नहीं मिलेंगी, तो जो चीज़ें बच्चे को नहीं आती पहले तो आप उसे मापेंगे, जांच करेंगे। जो चीज़ बच्चे को नहीं आती उसे मापना जो है निदान कहलाता है, और वो कमियां पता करके उन कमियों को दूर करना उपचार कहलाता है। निदान को बोलते हैं डायग्नोस और उपचार को बोलते हैं रेमेडी। तो एक अच्छे शिक्षण के अंदर क्वालिटी ये होती है कि वो डायग्नोस भी करता है, वो रेमेडी भी करता है। पहले ज्ञान भी देता है और ज्ञान देने में अगर कोई कमी रह जाए, बच्चे सीख ना पाए, तो उस कमी को पता लगाकर दोबारा से उसको ज्ञान देता है। देखिए, याद रखना कि जब भी रेमेडियल टीचिंग होगी तो teacher पढ़ाने के बाद क्या लेगा? फीडबैक। फीडबैक को क्या बोला जाता है? प्रतिपुष्टि। teacher फीडबैक लेता है दोस्त कि जो मैंने पढ़ाया है वो आपको कितना समझ में आया है। और फीडबैक लेने के बाद जब बच्चा, जब teacher फीडबैक लेता है तो उससे निदान करना बोलते हैं, कमियां पता लगा रहा है कि क्या चीज़ बच्चे नहीं समझ पाए। और फिर फीडबैक लेके जो चीज़ पता लगती है कि बच्चों को समझ में नहीं आई, उनको वो समझा देता है, जिसको फिर उपचार करना बोल देते हैं, जिसको फिर रेमेडी करना बोल देते हैं। तो आज की इस क्लास में हमने क्या देखा दोस्त? आज की इस क्लास में हमने देखा कि अच्छे शिक्षण की विशेषताएं क्या हैं, यानी कि एक गुड टीचिंग की कैरेक्टरिस्टिक क्या क्या है, जिसके अंदर हमने 1 2 3 4 5 6 7 8 9, इन 9 विशेषताओं को डिस्कस किया। ये आपको तरीका कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। एक नया एडवांस तरीका मैं लेकर आया हूँ, स्मार्ट बोर्ड में ऐसे लिखते रहते हैं स्क्रीन के आगे आके, वो अब मैं लिखता नहीं हूँ। अब मैंने एक स्मार्ट बोर्ड की तरह ये चीज़ें यूज़ की हैं, लेकिन this is really innovative. आप मुझे बताइएगा कैसा लगा आपको, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना। जैसे मैंने बताया कि हमारे लाइक्स का माइलस्टोन है 2000 लाइक, तो वो आपको पूरा करना है। उसके अलावा दोस्त, आप CTET की तैयारी कर रहे हो, किसी भी अलग-अलग टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो हमारी बैक टू school की Android APP है दोस्तों, उसको आप जरूर इंस्टॉल करें। उसके बाद दोस्तों हमारी ऐप के अंदर आप जो है सब्सक्रिप्शन जरूर लें, क्योंकि सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आप देखेंगे कि CTET के अंदर जो 90% क्वेश्चन होंगे वो हमारे मॉक टेस्ट, उसके अलावा नोट्स और पीडीएफ उनके अंदर से ही आएंगे। और ये कौन-कौन सी भाषा में आपको मिलेंगे? हिंदी में भी मिलेंगे और इंग्लिश में भी मिलेंगे, दोनों भाषा में आपको मिलेंगे। तो आपको चूकना नहीं है, जल्दी से आप ऐप को इंस्टॉल करें और नीचे लाइक का बटन दबाएं और कमेंट भी करें कि आपको क्लास कैसी लगी, और जल्दी से सब्सक्रिप्शन लें। दोस्त, जो हमारा ये चैप्टर था, ये था चैप्टर नंबर 6। हम ये जो Pedagogy कर रहे हैं दोस्तों, आपको पता है कि ये हमारा चैप्टर नंबर 6 हम कर चुके हैं, और हम ये Pedagogy कर रहे थे सुपर टेट DSSSB KVS 2020 के सभी एग्जाम्स के लिए। और ये हमारा चैप्टर था कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड टीचिंग, एक अच्छे शिक्षण की विशेषताएं क्या होती है। इससे अगला चैप्टर होगा चैप्टर नंबर 7। Pedagogy के साथ साथ सीडीपी की भी हमारी चैप्टर की सीरीज चल रही है, वो भी देखिएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट भी। 2000 लाइक का माइलस्टोन है वो पूरा करना है। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड पढ़ते जरूर रहना है। Thanks for watching back to school.